कॉंग्रिस सांसद विवेक तन्खा का बड़ा बयान बुले देश में मानवी अधिकारों का हनन हो रहा है मैं ऐसे प्रजातंत्र में नहीं रहना चाता यहां ताना शाही कॉंग्रिस के साथ वरिष्टि निताओं ने आज प्रदेश कॉंग्रिस का रहले में एक साथ प्रेस कॉंफरेंस की राजिसबा सांसद विवेक तन्खा ने कहा कि देश में मानवी अधिकारों का हनन हो रहा है यह ताना शाही है मैं ऐसे प्रजातंत्र में नहीं रहना चाता कि कश्मीर के लोगों की बात करते हो तो वहां चुनाव तो करा हो सभी नेताओं ने लोगसभा चुनाव के लिए जारी पार्टी के मैनिफस्टों पर बात की विवेक तन्खाने की समविधानिक न्याय पर बात मैं आज आप लोगों के साथ सम्वेधानिक न्याय मुद्दे पर बात करने के लिए आया हूँ मैं इस बात को लेकर पीडित हूँ कि देश का पार्लेमेंट लगबग नहीं चल रहा है चलता भी है तो भी जिस प्रकार से कानून बनते हैं वो प्रजातंत्रिक नहीं है पार्ल मेरे नाम के साथ देश के उपराश्च्रपती ने मुझे कहा था कि तनखा जी मैंने नहीं सोचा आप अपनी पार्टी के लीडर के साथ वेल में आ जाएंगे आप कानून के विद्वान हैं लोग आपको आइकन के तौर पर मानते हैं लोग आपके बारे में क्या सोचेंगे कॉंगरिस सबको साथ लेकर चलती है पूर्व मुख्यमंतरी दिगविजे सिंग ने कहा हमें इस बात का दुख है और हम आश्चरी चकित भी हैं कि क्या कारण है कि जातिगत आधार पर जनगर्ना नहीं हो पा रहे हैं सामानी तोर पर हर दस वर्ष में जनगर्ना होती है ले तक जातिकत की जनगर्ना की आगड़े सामने नहीं आएंगे हमें यह नहीं पता लगेगा कि आखणों के आधार पर किसकी कितनी हिसिदारी है हम सभी वर्गों के लिए समान अधिकार और हक्मिले उसके लिए गैरन्टी देते हैं इसके लिए भारती समिदान में संशोधन क अब तक के लिए बस इतना ही फिरोगी आपसे मुलागात ऐसी एक और बड़ी खबर के साथ तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहे दखा बलदा और विशशग्य वास्तु परामर्ज तक हम आपके सपने को साकार करते हैं वास्तु कलाव वास्तु और हुनर इतने बढ़ियां दिये गए नमबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं प्लीज विजिट था मांटें कैफे एंड बेकरी फॉर फास्ट खूड नियर्बाइ सुहागी बाइपास